हेलो बच्चों, S B N online classes में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है मानव का अध्यावर्णी तंत्र। देखो, अध्यावर्णी का मतलब होता है यहाँ पर जो शरीर होता है उसका जो बाह्यतम आवरण होता है उससे संबंधित शरीर का बाह्यतम आवरण यहाँ पे स्किन या फिर त्वचा के द्वारा निर्मित किया जाता है। मानव का बाह्यतम आवरण स्किन या त्वचा के द्वारा निर्मित किया जाता है। त्वचा और त्वचा से संबंधित जो अंग होते हैं, त्वचा और त्वचा से संबंधित अंग यहाँ पे मिलकर के अध्यावर्णी तंत्र का निर्माण करते हैं। देखो, त्वचा और संबंधित अंग, संबंधित अंग के अंदर आता है आपका जैसे रोम, नाखून, इसके अलावा त्वचीय ग्रंथियां, ये आपस में मिलकर के यहाँ पे जो अध्यावर्णी तंत्र है इसका निर्माण करते हैं। इसमें संबंधित अंग में जो रोम, नाखून और त्वचीय ग्रंथियां है ये स्किन के साथ या त्वचा के साथ में मिलकर के अध्यावर्णी तंत्र का निर्माण करती है। यहाँ पर जो अध्यावर्णी तंत्र है या फिर स्किन, इसकी उत्पत्ति एक्टोमीजोडर्मल एक्टोमीजोडर्मल प्रकार की होती है। अध्यावर्णी या फिर स्किन की जो उत्पत्ति है ये किसके द्वारा होती है? एक्टो या फिर मेसोडर्मल उत्पत्ति होती है। इसके अलावा यहाँ पे जो त्वचा है इसमें त्वचा में यहाँ पर दो भाग होते हैं, जिसके अंदर पहला आता है एपिडर्मिस और दूसरा आता है इसमें डर्मिस। एपिडर्मिस अधिचर्म और डर्मिस का मतलब होता है चरम। एपिडर्मिस का मतलब क्या होगा? अधिचर्म, और डर्मिस का मतलब होता है चरम। तो देखो, त्वचा के दो पार्ट हैं, एक तो हो गया एपिडर्मिस और दूसरा हो गया इसके अंदर डर्मिस। देखो, एपिडर्मिस यहाँ पर जो बाह्यतम आवरण होता है ये किससे निर्मित होता है? एपिडर्मिस से। और जो आंतरिक जो भाग होता है त्वचा का ये किससे निर्मित होगा? यहाँ पर डर्मिस से निर्मित होता है। अब देखो, इसमें यहाँ पर सबसे पहले डर एपिडर्मिस के बारे में देखते हैं कि एपिडर्मिस क्या होती है। देखो, एपिडर्मिस अभी स्किन के बारे में बताया, उत्पत्ति एक्टोमीजोडर्मल प्रकार की होती है। यहाँ पर एपिडर्मिस की उत्पत्ति एक्टोडर्मल या फिर एक्टोडर्मिस से होती है। एपिडर्मिस की उत्पत्ति किसके द्वारा होती है? एक्टोडर्मिस के द्वारा। इसके अलावा यहाँ पर जो एपिडर्मिस वाला जो भाग होता है, इस भाग के अंदर रक्त वाहिनियां और जो तंत्रिकाएं होती है इनका अभाव होता है। रक्त वाहिनियां और तंत्रिकाओं का इसके अंदर अभाव होता है। इसके अलावा एपिडर्मिस यहाँ पर स्तरित उपकला उत्तक द्वारा ढकी रहती है, या फिर जो एपिडर्मिस है इसका फॉर्मेशन यहाँ पर स्तरित उपकला उत्तक के द्वारा होता है। देखो एपिडर्मिस बाह्यतम भाग है जिसकी उत्पत्ति एक्टोडर्मिस के द्वारा होती है। एपिडर्मिस के अंदर रक्तवाहिनियां और तंत्रिकाएं एब्सेंट होती है। इसके अलावा एपिडर्मिस यहाँ पर स्तरित उपकला उत्तक के द्वारा निर्मित होता है। बाद में आते हैं यहाँ पर अंदर से बाहर की ओर, अंदर से बाहर की ओर एपिडर्मिस को यहाँ पर पांच भागों के अंदर डिवाइड किया गया है। देखो स्किन की जो टी एस का अध्ययन करते हैं तो उस दौरान यहाँ पर जो एपिडर्मिस वाला भाग है तो उसके यहाँ पर पांच भाग है। पांच भाग किधर से है? अंदर से लेकर के बाहर की ओर आएंगे तो यहाँ पर इसके पांच भाग है, जिसके अंदर पहला भाग आता है मेलपीगी स्तर। पहला भाग है मेलपीगी स्तर, या फिर इस स्तर को बोलते हैं अंकुरण स्तर। पहला स्तर आता है यहाँ पे मेलपीगी स्तर या फिर अंकुरण स्तर। देखो मेलपीगी जो स्तर है यहाँ पर सबसे आंतरिक भाग होता है, सबसे आंतरिक भाग होगा मेलपीगी स्तर। इस भाग की जो कोशिकाएं होती है ये स्तंभाकार होती है। इस भाग की कोशिकाएं स्तंभाकार होती है जो कि यहाँ पर निरंतर विभाजनशील होती है। यहाँ पर इस भाग की कोशिकाएं स्तंभाकार है जिसके अंदर निरंतर विभाजनशीलता का गुण पाया जाता है, जिसके कारण एपिडर्मिस के अन्य बाह्य जो भाग होते हैं उन भागों का निर्माण होता है। इसके अलावा इस भाग के अंदर मेलेनोसाइट इस भाग के अंदर मेलेनोसाइट उपस्थित होती है, जिसके कारण त्वचा का रंग, जो त्वचा होती है उसके अंदर रंग पाया जाता है। यहाँ पर त्वचा का जो रंग होता है ये मेलेनिन वर्णक के कारण होगा। त्वचा का रंग किसके कारण होता है? मेलेनिन वर्णक के कारण। देखो पहला स्तर मेलपीगी स्तर है या फिर इसे अंकुरण स्तर भी कहते हैं। सबसे आंतरिक भाग होता है। इस भाग की जो कोशिकाएं होती है वो स्तंभाकार होती है। इसके अंदर निरंतर विभाजनशीलता का गुण पाया जाता है। यहाँ पर इस भाग के अंदर मेलेनोसाइट्स पाई जाती है, जो कि इसके अंदर यहाँ पर त्वचा को रंग प्रदान करती है। और रंग कौन सा होगा? यहाँ पर त्वचा के अंदर मेलेनिन वर्णक उपस्थित होता है। अब देखो जिन व्यक्तियों के अंदर मेलेनिन की मात्रा कम होती है वे यहाँ पे गोरे रंग के होते हैं, और जिनके अंदर मेलेनिन की मात्रा अधिक होती है वहाँ पर इनका रंग गहरा होता है। देखो यहाँ पे जो मेलेनोसाइट्स है इनके द्वारा मेलेनिन वर्ण का निर्माण किया जाता है। जिनके अंदर इस वर्ण की मात्रा कम है वो गोरे, और जिनके अंदर गहरा रंग होता है, सॉरी मेलेनिन वर्णक अधिक होता है, उनका रंग गहरा होता है। सेकंड भाग आता है इसके अंदर यहाँ पर स्पाइनोसम, या फिर हिंदी के अंदर बोलते हैं इसे शूल स्तर। पहला था इसमें मेलपीगी स्तर, सेकंड आता है इसमें स्पाइनोसम या फिर शूल स्तर। देखो शूल स्तर या फिर स्पाइनोसम यहाँ पर मेलपीगी स्तर के बाहर की ओर उपस्थित होता है। देखो अभी बताया था मेलपीगी स्तर सबसे अंदर वाला भाग है, इसके बाहर की ओर डायग्राम में देखना सबसे अंदर मेलपीगी स्तर है, इसके बाहर की ओर यहाँ पर स्पाइनोसम या फिर शूल स्तर पाया जाता है। ये वाला जो स्तर होता है ये अनेक परतों से मिलकर बना होता है। इस भाग की जो कोशिकाएं होती है ये बहुकोणीय होती है। इस भाग की जो कोशिकाएं होती है ये यहाँ पर बहुकोणीय होती है। इस भाग इस भाग के द्वारा यहाँ पर जो त्वचा होती है उसको मजबूती प्रदान की जाती है। देखो सेकंड भाग है यहाँ पे स्पाइनोसम या फिर शूल स्तर। जो मेलपीगी स्तर है उसके बाहर की ओर जो स्तर है उसे स्पाइनोसम या फिर शूल स्तर कहते हैं। इस भाग की जो कोशिका है ये बहुकोणीय होती है, अनेक परतों के रूप में पाई जाती है, और इस भाग की कोशिकाएं यहाँ पर त्वचा को मजबूती प्रदान करने का कार्य करती है। तीसरा भाग आता है इसमें कण स्तर या ग्रेनुलोसम।
कण स्तर या फिर ग्रेनुलोसम स्तर। देखो ये वाला स्तर यहाँ पर स्पाइनोसम के बाहर की ओर उपस्थित होता है और ये पांच से लेकर के सात परतों से मिलकर बना होता है। पांच से लेकर के सात परतों से मिलकर बना होता है। इसके अलावा ये वाला जो भाग है, इस भाग में इस भाग की जो कोशिकाएं हैं इनमें कीरेटोहाइलिन प्रोटीन, इस भाग की जो कोशिकाएं हैं उनमें कीरेटोहाइलिन प्रोटीन पाई जाती है। देखो थर्ड स्तर है इसमें कण स्तर या फिर ग्रेनुलोसम स्तर, यहाँ पर पांच से सात परतों से मिलकर बना होता है और इसमें कीरेटोहाइलिन प्रोटीन पाई जाती है। नंबर चार आता है इसके अंदर, यहाँ पे ल्यूसिडियम या फिर स्वच्छ स्तर, ल्यूसिडियम या फिर स्वच्छ स्तर। देखो ल्यूसिडियम स्तर जो कण स्तर है उसके बाहर की ओर उपस्थित होता है। ये यहाँ पर तीन से चार परतों से मिलकर बना होता है। ये स्तर यहाँ पर तीन से चार परतों से मिलकर बना होता है। इस परत के अंदर एलिडीन नामक एलिडीन नामक रसायन पाया जाता है। इस परत के अंदर एलिडीन नामक रसायन पाया जाता है जो कि जो कीरेटोहाइलिन है उसके द्वारा निर्मित होता है। देखो ल्यूसिडियम या फिर स्वच्छ स्तर के अंदर यहाँ पे एलिडीन नामक रसायन पाया जाता है जिसका निर्माण कीरेटोहाइलिन प्रोटीन के कारण होता है। अब एलिडीन यहाँ पे पारदर्शी होता है। एलिडीन कैसा होता है? पारदर्शी, इसलिए ये स्तर यहाँ पे पारदर्शी होता है, लेकिन जल के लिए अपारगम्य होगा। जल के लिए अपारगम्य स्तर है ये। देखो ल्यूसिडियम या फिर स्वच्छ स्तर तीन से चार परतों से मिलकर बना है और जो कण स्तर है या ग्रेनुलोसम स्तर है उसके बाहर की ओर उपस्थित होता है। इसके अंदर जो कण स्तर के अंदर कीरेटोहाइलिन प्रोटीन थी वो एलिडीन नामक रसायन का निर्माण करती है, जिसके कारण ये जो स्तर है ये पारदर्शी और जल के लिए अपारगम्य होता है। इसके अंदर नंबर पांच जो भाग है यह आता है इसमें कॉर्नियम या फिर इसको बोलते हैं किण स्तर।
कॉर्नियम या फिर इसको बोलते हैं किण स्तर। जो एपिडर्मिस है उसका सबसे बाह्यतम जो भाग होता है ये यहाँ पर किण या फिर कॉर्नियम स्तर कहलाता है। ये स्तर आठ से लेकर के दस परतों से मिलकर बना होता है। ये जो स्तर है यहाँ पर आठ से लेकर के दस परतों से मिलकर बना होता है। इस स्तर में यहाँ पर केराटिन नामक केराटिन नामक निर्जीव पदार्थ का निर्माण होता है। देखो कॉर्नियम या फिर किण स्तर आठ से लेकर के दस परतों से मिलकर बना होता है। इस स्तर के अंदर केराटिन नामक निर्जीव पदार्थ का निर्माण होता है। इसके अलावा ये जो स्तर होता है ये एपिडर्मिस का सबसे मोटा भाग होता है। जो किण स्तर है सॉरी किण स्तर है ये एपिडर्मिस का सबसे मोटा स्तर है। यहाँ पे जैसे शरीर के अंदर जो कठोर भाग है जैसे पैर के तलवे और हाथ की हथेली, इसके अंदर यहाँ पे ये मोटा स्तर होता है। जबकि जो आंखों के अंदर या फिर जो कॉर्निया है उसके अंदर ये स्तर बहुत ही पतला होता है। देखो यहाँ पर कॉर्नियम या किण स्तर ये वाला जो भाग है पैर के तलवे और हाथ की जो हथेली है उसके अंदर तो मोटे स्तर के रूप में पाया जाता है। इसके अलावा आंखों में और जो कॉर्निया है उसके अंदर ये पतली परत के रूप में उपस्थित होता है। इसके अंदर एक आता है श्रृंगी भवन। श्रृंगी भवन श्रृंगी भवन का मतलब क्या होता है यहाँ पर कि केराटिन के निर्माण की क्रिया को, केराटिन के निर्माण की क्रिया को यहाँ पर क्या कहेंगे, श्रृंगी भवन कहते हैं। श्रृंगी भवन के कारण यहाँ पर जो कठोर भाग है शरीर के, वहां से त्वचा निरंतर शरीर से अलग होती रहती है। तो श्रृंगी भवन का मतलब है केराटिन का निर्माण होगा, उस क्रिया को क्या कहेंगे, श्रृंगी भवन कहते हैं। श्रृंगी भवन के कारण यहाँ पर जो त्वचा है इसके अंदर त्वचा के जो व्युत्पन्न अंग होते हैं, व्युत्पन्न अंग जैसे बाल, नाखून और जो त्वचा ग्रंथियां होती है उनका भी निर्माण होता है। श्रृंगी भवन केराटिन का निर्माण होने की जो क्रिया है उसे श्रृंगी भवन कहते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो त्वचा के व्युत्पन्न अंग जैसे बाल हो गए, नाखून हो गया और जो त्वचा की जो ग्रंथियां होती है उन ग्रंथियों का निर्माण भी श्रृंगी भवन के द्वारा होता है। तो यहाँ पे जो त्वचा के भाग थे उसके अंदर पहला है एपिडर्मिस। एपिडर्मिस के पांच भाग हैं। देखो एपिडर्मिस के अंदर रक्तवाहिनियां और तंत्रिकाएं एब्सेंट होती है। इसके अंदर इसकी उत्पत्ति एक्टोडर्मिस के द्वारा होती है। एपिडर्मिस स्तरित उपकला ऊतक के द्वारा ढका रहता है। अंदर से बाहर की ओर इसे पांच भागों के अंदर डिवाइड किया गया है। पहला है मेलपीगी स्तर या फिर अंकुरण स्तर। मेलपीगी और अंकुरण स्तर सबसे आंतरिक स्तर होता है। इस स्तर की जो कोशिकाएं होती है वो स्तंभाकार होती है। कोशिकाएं स्तंभाकार होती है जो कि निरंतर विभाजनशील होती है। इस स्तर के अंदर मेलेनोसाइट उपस्थित होती है, जिसके कारण त्वचा का रंग जिसके कारण त्वचा में रंग पाया जाता है और ये जो रंग है ये मेलेनिन वर्ण के कारण होता है। सेकंड भाग आता है इसमें स्पाइनोसम या फिर शूल स्तर। ये वाला जो भाग है बहुकोणीय कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। इसके अंदर अनेक परतें पाई जाती है और त्वचा को ये मजबूती प्रदान करता है। तीसरा स्तर आता है इसमें कण स्तर या फिर ग्रेनुलोसम स्तर। ये वाला स्तर पांच से लेकर के सात परतों से मिलकर बना होता है। इस भाग के अंदर केरेटोहाइलिन प्रोटीन पाई जाती है। फिर आता है इसमें नंबर चार ल्यूसिडियम या फिर स्वच्छ स्तर। देखो ल्यूसिडियम या फिर स्वच्छ स्तर ये यहाँ पर तीन से चार परतों से मिलकर बना हुआ होता है। इस स्तर के अंदर जो कीरेटोहाइलिन प्रोटीन है इसके द्वारा एलिडीन नामक पदार्थ का निर्माण होता है, जिसके कारण यहाँ पर ये परत पारदर्शी होती है। इसके अलावा जल के लिए अपारगम्य होती है। नंबर पाँच आता है इसमें कॉर्नियम या फिर किरण स्तर। ये सबसे बाहरी स्तर होता है, आठ से लेकर के दस परतों से मिलकर बना होता है। इस परत के अंदर केराटिन नामक निर्जीव पदार्थ का निर्माण होता है। इसके अतिरिक्त पैर के तलवे और हाथ की हथेली के अंदर ये मोटी होती है, जबकि आंखों के अंदर और कॉर्निया के अंदर ये पतली परत के रूप में उपस्थित होती है। इसी परत से संबंधित है श्रृंगी भवन कि श्रृंगी भवन किसे कहते हैं। केराटिन के निर्माण की जो क्रिया होती है उसे श्रृंगी भवन कहते हैं। यहाँ पर जो श्रृंगी भवन है उसके द्वारा त्वचा के व्युत्पन्न जो अंग है उनका निर्माण होता है। व्युत्पन्न अंग जैसे बाल हो गया, नाखून हो गया, इसके अलावा जो त्वचीय ग्रंथियां होती है उनका निर्माण भी यहाँ पर श्रृंगी भवन की क्रिया के द्वारा होता है। अब देखो पहला भाग था इसमें एपिडर्मिस, सेकंड भाग आता है इसके अंदर डर्मिस। सेकंड भाग इसके अंदर आता है डर्मिस या फिर इसको बोलते हैं चरम।
देखो एपिडर्मिस बाह्य आवरण का निर्माण करती है, जबकि जो डर्मिस होती है ये त्वचा के आंतरिक भाग का निर्माण करती है। एपिडर्मिस की उत्पत्ति एक्टोडर्म के द्वारा बताई है, जबकि डर्मिस की उत्पत्ति मेसोडर्म के द्वारा होती है। डर्मिस की उत्पत्ति कौन किसके द्वारा होती है? मेसोडर्म के द्वारा होती है। यहाँ पर इसे दो भागों के अंदर बांटा गया है, एक है पेपिलरी स्तर और दूसरा आता है इसमें जालिका स्तर। दो भाग है, एक तो आता है इसमें पेपिलरी स्तर और दूसरा आता है इसमें जालिका स्तर। देखो पेपिलरी स्तर यहाँ पर जो एपिडर्मिस है उसका सबसे आंतरिक भाग है मेलपीगी स्तर, मेलपीगी स्तर से जुड़ा रहता है। देखो मेलपीगी स्तर के अंदर यहाँ पर उभार व गर्त पाए जाते हैं। मेलपीगी स्तर में उभार व गर्त पाए जाते हैं जिन्हें रेटेपेगस कहते हैं। देखो मेलपीगी स्तर में यहाँ पर उभार और गर्त पाए जाते हैं जिन्हें क्या बोलते हैं? रेटेपेगस कहते हैं। तो जो पेपिलरी स्तर है यहाँ पर जो उभार व गर्त है उनकी सहायता से इस जो मेलपीगी स्तर है उससे जुड़ा हुआ रहता है। दूसरा आता है इसमें जालिका स्तर, यहाँ पर डर्मिस का आंतरिक भाग है, ये डर्मिस का आंतरिक भाग है। इस भाग के अंदर यहाँ पर जो रक्त वाहिनियां, इसके अलावा तंत्रिकाएं और जो कोलेजन तंतु होते हैं वो इसके अंदर उपस्थित होते हैं। देखो जालिका स्तर आंतरिक भाग है, इस भाग के द्वारा इस भाग के अंदर यहाँ पे रक्तवाहिनियां पाई जाती है, तंत्रिकाएं पाई जाती है, इसके अलावा जो कोलेजन तंतु होते हैं वो उपस्थित होते हैं। तो यहाँ पे जो त्वचा है, त्वचा की संरचना के दो मुख्य भाग है, एक तो हो गया यहाँ पे एपिडर्मिस और दूसरा हो गया डर्मिस। देखो डर्मिस के यहाँ पर मेसोडर्म के द्वारा इसकी उत्पत्ति होती है। दो भाग है, एक है पेपिलरी स्तर और दूसरा जालिका स्तर। पेपिलरी स्तर यहाँ पर मेलपीगी स्तर से जुड़ा रहता है। किसकी सहायता से? मेलपीगी स्तर में उभार व गर्तनुमा संरचना पाई जाती है जिसे रेटेपेगस कहते हैं। ये रेटेपेगस पेपिलरी स्तर से जुड़ा रहता है। दूसरा आता है इसमें जालिका स्तर। जालिका स्तर डर्मिस का सबसे आंतरिक भाग होता है। इस भाग के अंदर रक्तवाहिनियां और तंत्रिकाएं, इसके अलावा जो कोलेजन तंतु होते हैं वो इसके अंदर उपस्थित होते हैं।
इसके अलावा यहाँ पे त्वचा की बात करते हो तो इसके अंदर जो त्वचा होती है शरीर के अन्य भागों से जिस भाग के द्वारा जुड़ी रहती है उसे अधोचर्मीय भाग कहते हैं। अधोचर्मीय भाग। देखो दो भाग थे, एपिडर्मिस और डर्मिस, लेकिन डर्मिस के नीचे एक भाग और पाया जाता है जिसे अधोचर्मीय भाग कहते हैं। इस भाग की सहायता से जो त्वचा होती है ये शरीर के अन्य भागों से या फिर जो अन्य अंग होते हैं उनसे जुड़ी रहती है। यहाँ पे अधो अधोचर्मीय जो भाग है इसे दो भागों में, एक तो होता है एडिपोज, दो भागों में बांटा गया है, एक तो होता है इसमें एडिपोज और दूसरा आता है कॉर्नियम। एडिपोस यहाँ पर वसीय ऊतक से संबंधित होता है। एडिपोस किससे संबंधित है? वसीय ऊतक से संबंधित है। एडिपोस जो स्तर है इस स्तर के अंदर वसा का जमाव होता है, वसा का जमाव, और वसा यहाँ पे ट्राइग्लिसराइड के रूप में उपस्थित होती है। जो वसा होगी वो किसके रूप में पाई जाती है? ट्राइग्लिसराइड के रूप में उपस्थित होती है। देखो अधोचर्मीय जो भाग है उसके दो भाग है, एक तो एडिपोस और दूसरा कॉर्नियम। एडिपोस यहाँ पे वसीय ऊतक से संबंधित है, इस भाग के अंदर वसा का जमाव होता है और जो वसा होती है यह ट्राइग्लिसराइड के रूप में जमी हुई होती है। जो वसा है या फिर वसीय ऊतक है, इसके कारण यहाँ पे जो शरीर होता है ये उष्मारोधी होता है। वसीय ऊतक के कारण शरीर कैसा होता है? उष्मारोधी। दूसरा कॉर्नियम भाग आता है, ये भाग यहाँ पर जो त्वचा होती है इसे त्वचा को शरीर के जो आंतरिक भाग होते हैं उनसे जोड़ने का कार्य करती है। देखो एडिपोस तो हो गया वसीय ऊतक से संबंधित, और इस ऊतक के अंदर यहाँ पर वसा का जमाव है और ये भी ट्राइग्लिसराइड के रूप में उपस्थित होती है, जिसके कारण यहाँ पे जो त्वचा है या शरीर वो उष्मारोधी होता है। दूसरा कॉर्नियम है, ये वाला जो भाग है ये त्वचा को आंतरिक अंगों से जोड़ने का कार्य करता है। तो इस प्रकार से जो अध्यावरणी तंत्र है उसके अंदर जो त्वचा है और त्वचा से संबंधित अंग उसके बारे में पढ़ते हैं। लेकिन यहाँ पे पहला जो टॉपिक है वो आता है इसके अंदर त्वचा, और त्वचा की जो संरचना है उसे मुख्य रूप से दो भागों के अंदर डिवाइड किया गया था। पहला था एपिडर्मिस और दूसरा कौन सा है, डर्मिस। एपिडर्मिस के पांच भाग बताए जबकि डर्मिस के दो भाग होते हैं। एपिडर्मिस बाह्य भाग होता है जबकि डर्मिस इसके अंदर आंतरिक भाग होता है। अधोचर्मीय भाग है त्वचा को शरीर के अन्य भागों से जोड़ने वाली संरचनाओं का निर्माण करता है। एपिडर्मिस के अंदर जो पांच भाग है उनका वर्गीकरण अंदर से बाहर की ओर किया गया है। देखो डायग्राम के अंदर जो एपिडर्मिस का पहला भाग है वो कौन सा है, मेलपीगी स्तर है या फिर अंकुरण स्तर है, सबसे अंदर की ओर है। इसके बाद में दूसरा स्तर है इसमें स्पाइनोसम या फिर सूल स्तर। तीसरा स्तर आता है इसमें कण या फिर ग्रेनुलोसम। चौथा स्तर आता है इसमें ल्यूसिडियम या स्वच्छ स्तर और पांचवा आता है इसमें किरण स्तर। इसके अलावा ये नीचे का जो भाग है ये यहाँ पर डर्मिस का निर्माण करता है। डर्मिस में दो भाग है, एक तो हो गया इसमें पेपिलरी स्तर और दूसरा हो गया इसके अंदर जालिका स्तर। देखो पेपिलरी स्तर जो मेलपीगी स्तर है उसके आसपास का भाग निर्मित कर रहा है, जबकि जो जालिका स्तर है ये आंतरिक भाग होता है जहाँ पे रोम पुटक उपस्थित होते हैं। इसके अलावा तंत्रिका तंतु उपस्थित होते हैं।